हेलो दोस्तों, इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Nokia2.4 में, जो कि लॉन्च हो चुका है इंडिया में और Poco m2 में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं डिस्प्ले से। नोकिया में है 6.5 इंच की, रेजोल्यूशन है सात सौ बीस मल्टीपल सोलह सौ पिक्सल और इसमें I P sensor display का यूज किया गया है। और पोको की जो डिस्प्ले है वो सिक्स पॉइंट फिफ्टी थ्री इंच की है, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल तीन सौ चालीस पिक्सल और इसमें I P sensor display का यूज किया गया है। और डिस्प्ले के मामले में पोको आगे है क्योंकि इसका रेजोल्यूशन फुल एच डी में दिया गया है। बात करते हैं प्रोसेसर की। नोकिया में है मीडियाटेक का पी ट्वेंटी टू का, सी पी यू है two point zero gigahertz octa core का और इसमें ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट और इसका जी पी यू है पावरफुल है एट थ्री टू जीरो का। और पोको का जो प्रोसेसर है वो मीडियाटेक का है जी एटी का और सी पी यू है two point zero gigahertz octa core का और इसमें ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट और इसका जी पी यू है जी बावन है एम सी टू का। प्रोसेसर के मामले में पोको आगे है। बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो दोनों का सेम है एंड्रॉइड टेन। बात करते हैं बैक कैमरे की। नोकिया में है डोल तेरह प्लस टू मेसल का और पोको में है क्वाड में तेरह प्लस आठ प्लस पाँच प्लस टू मेसल का। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की। नोकिया में है पाँच का और पोको में है आठ का। फ्रंट कैमरे के मामले में पोको आगे है और बैक में भी पोको आगे है। बात करते हैं बैटरी की। नोकिया में दी गई है पैंतालीस एम एच की और पोको में दी गई है पाँच एम एच की और दोनों फ़ोन बैटरी नॉन है, आप दोनों की बैटरी को निकाल सकते हैं। बैटरी के मामले में पोको आगे है। बात करते हैं चार्ज की। नोकिया में है टेन वाट का और माइक्रो का सपोर्ट दिया गया है और पोको में अठारह वाट का और टाइप्स का सपोर्ट दिया गया है और चार्जर के मामले में पोको आगे है। बात करते हैं सिम की, तो आप दोनों फ़ोन में दो सिम और साथ में स्टिकर डाल सकते हो और दोनों ही फ़ोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दिया गया है और दोनों की वारंटी सेम है एक साल की। बात करते हैं रैम की। नोकिया में तीन जी बी की, पोको में है छः जी बी की। बात करते हैं मेमोरी की। नोकिया में है चौंसठ जी बी की और पोको में है चौंसठ बी अट्ठाईस जी बी की। बात करते हैं प्राइस की। नोकिया का जो प्राइस है वो है दस हज़ार तीन सौ निन्यानवे रुपये और पोको का है दस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोन से कौन सा फ़ोन पसंद है जरूर बताना। अगर आप दोनों फ़ोन से कोई फ़ोन लेके सोच रहे हो तो आप सीधी सी बात है पोको के साथ जा सकते हो, ये बेस्ट है नोकिया से। बाकी आपकी चॉइस है, आप कोई भी फ़ोन ले सकते हो।